गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है Learning. ये इथोलॉजी से कनेक्टेड है और कंसेप्ट्स ऑफ इथोलॉजी में आता है। इथोलॉजी की जो कंसेप्ट्स हम पढ़ रहे थे, उसमें एक कंसेप्ट जो है वो Learning भी है। Learning एक प्रोसेस है जो कि किसी भी इंडिविजुअल के बिहेवियर में एक्सपीरियंस के द्वारा मतलब वो अपने डे टू डे लाइफ में उसको एक्सपीरियंस करता है और उसके कारण उसके बिहेवियर में इंडिविजुअल के बिहेवियर में बिहेवियर में जो अडेप्टिव चेंज आता है, उसको हम Learning कहते हैं। इस बिहेवियरल चेंज में या इस मॉडिफिकेशन में नर्वस सिस्टम भी इन्वॉल्व होता है और जो भी इंडिविजुअल है, जो भी एनिमल है, उसके आसपास के इन्वायरमेंट में ऐसी कुछ इवेंट्स होती है या कई सारी इवेंट्स होती हैं, जिनका परिणाम ये होता है कि वो अपने अंदर जो है एक अडेप्टिव चेंज उसके द्वारा ले आता है या ये कहिए कि वो अपने आप को सराउंडिंग के लिए आ, जो है अडेप्टेशन उसमें हो जाता है जिसमें कि वो आसानी से रह सकता है। तो इसको हम Learning कहते हैं। हम जानते हैं बिहेवियर क्या होता है पहली चीज़ ये बिहेवियर एनिमल जो भी कुछ करता है और कैसे करता है उसको हम उसका बिहेवियर कहते हैं। और Learning को भी हमने अध्यंकन कहते हैं हिंदी में। Learning को भी हमने एक बिहेवियर प्रोसेस ही माना है, ये भी एक व्यवहार की ही विधि है या मेथड है। दो तरह का व्यवहार जो है किसी भी इंडिविजुअल में देखने को मिलता है। एक कहलाता है इन्नेट व्यवहार, ये मैं पहले भी ये वाली बात कर चुकी हूँ, जन्मजात व्यवहार, और एक कहलाता है लर्न बिहेवियर, जो कि वो अपनी लाइफ में सीख रहा है, सीखा हुआ व्यवहार, जन्मजात व्यवहार नहीं है बल्कि अध्यंकित व्यवहार है। इन्नेट बिहेवियर इनबॉर्न बिहेवियर है, जेनेटिक इसका बेस्ड है, मतलब जेनेटिकली एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचरण इसका होता है। और लर्न बिहेवियर जो है it is based on experience, ये एक्सपीरियंस पे बेस करता है। इन्नेट बिहेवियर इंडिविजुअल के द्वारा इम्प्रूव नहीं किया जा सकता, वो उसकी जेनेटिक्स जैसी आई है वो उसी प्रकार का व्यवहार दिखाएगा। बट लर्न बिहेवियर किसी भी पर्टिकुलर सिंगल ऑर्गेनिज्म के द्वारा या इंडिविजुअल के द्वारा मॉडिफाई किया जा सकता है, हैबिचुअल होकर या ट्रायल एंड एरर से किसी भी तरह से उसको चेंज किया जा सकता है। इन्नेट बिहेवियर जनरली यूनिफॉर्म होता है पॉपुलेशन में पूरी में, इसमें पूरी पॉपुलेशन में अगर हम देखें तो बहुत ही कम वेरिएशन देखने को मिलता है। जबकि लर्न बिहेवियर हाईली वेरिएबल होता है, अलग अलग इंडिविजुअल अलग अलग तरह से डील करता है। Innate behaviour mostly unaffected by the environment, environment का इस पर कोई असर नहीं होता, जबकि learn behaviour totally affected by the environment, highly affected by the environment, environment का उस पर काफ़ी असर होता है।
इन्नेट बिहेवियर बेनिफिशियल बिहेवियर है for the survival and reproduction, जबकि जो लर्न बिहेवियर है ये जो है नेचुरल सिलेक्शन का प्रोडक्ट जो है उसकी कैपेसिटी, Learning की कैपेसिटी उसको नेचुरल सिलेक्शन की तरह एक तरह से वो उसको सेलेक्ट करता है और ये इवोल्यूशन का कारण बनता है। एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करें तो जन्मजात व्यवहार में माइग्रेशन आता है, हंटिंग इंस्टिंक्ट्स आती हैं, न्यूबॉर्न्स में सकिंग आती है, नए नए बच्चे को हमने आ, जो है आ, दूध पीना कैसे सिखाया उसने तो अभी तक कुछ सीखा ही नहीं, देखा ही नहीं, तो सकिंग जो है वो उसमें जन्मजात व्यवहार है। जबकि अगर हम एग्जाम्पल्स लर्न बिहेवियर के लें तो सोशल स्किल्स डेवलप होना, व्यक्ति कैसे अपने साथ वालों से, अपने घर परिवार से, रिश्तेदारों से इंटरेक्ट करेगा, सोसाइटी में किस तरह से इंटरेक्ट करेगा, ये उसका इंडिविजुअल बिहेवियर होता है। सिमिलरली लैंग्वेज को जो किसको सीखेगा, कौन सी लैंग्वेज सीखेगा, किस तरह सीखेगा, ये उसका लर्न बिहेवियर होता है। पेट्स में अगर डोमेस्टिकेटेड बिहेवियर है कि वो किस तरह से घर में रहते हैं तो अलग प्रकार का व्यवहार दिखाते हैं, तो वो उसका उनका सीखने वाला व्यवहार होता है, जबकि नेचुरल कंडीशंस में वो डिफरेंट तरह से डील करते हैं। डॉल्फिन्स को ट्रेन किया जाता है तो ट्रेंड जो एनिमल है उनका जो व्यवहार है वो भी उनको सिखाया गया है, ट्रेनिंग दी गई है, तो वो भी लर्न बिहेवियर है। हम लोगों में अगर हम बात करें तो न्यूबॉर्न बेबी में हाँ, आवाज़ निकालना is genetic behaviour, मतलब वो ऊ आ ऊ आवाज़, sound production is the genetic behaviour, but इस साउंड का कन्वर्जन जो है, आवाज़ का कन्वर्जन लैंग्वेज में करना is learn behaviour. अगर इंग्लिश एनवायरनमेंट है तो बच्चा इंग्लिश सीखेगा, हिंदी व्यवहार का घर में उसके यूज़ होती है मेनली तो वो हिंदी लैंग्वेज सीखेगा, या अगर वो जैसे मारवाड़ी राजस्थान में पैदा हुआ है तो वो मारवाड़ी लैंग्वेज सीखेगा, महाराष्ट्र में पैदा हुआ है तो मराठी सीखेगा। तो ये जो है ये लैंग्वेज जो है ये लर्न बिहेवियर है। तो इस प्रकार से हम इन दोनों को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, इन्नेट बिहेवियर को और लर्न बिहेवियर को। तो आज जो हम बात कर रहे हैं वो इन Learning प्रोसेसेस की, Learning बिहेवियर किस प्रकार से डेवलप होता है उस बारे में कर रहे हैं। Learning is the modification of behaviour based on the specific experience. तो अब आप मेरी बात को समझ गए होंगे कि एक्सपीरियंस पे बेस्ड जो भी बिहेवियर में मॉडिफिकेशन आता है उसको हम Learning कहते हैं। ये very simple to very complex हो सकता है, माइनर सा चेंज व्यवहार में और उसकी वजह से व्यवहार काफ़ी कुछ परिवर्तित हो जाना, दोनों ही चीज़ें देखने को मिलती है। आ, अगर टाइम के अकॉर्डिंग हम देखें तो ये एक Learning का फॉलो करता है। It is not compulsory. Learning का एक कैरेक्टर ये भी है कि सीखना बहुत कंपलसरी नहीं है, कॉन्टेक्चुअल ये जो है जो है चीज़ है। It does not happen all at once, अचानक नहीं हो जाती, अचानक से हम किसी चीज़ को सीख नहीं चाहते सीख नहीं चाहते, बल्कि ये जो है हम जो कुछ पहले से जान रहे हैं उसके अकॉर्डिंग इसकी थोड़ी शेपिंग होती है, उसके अकॉर्डिंग थोड़ी सी ये उस पर ये बिल्ड होती है, आप इस तरह से कह लीजिए। तो Learning अचानक नहीं है बल्कि एक घटनाओं का होना है, एक साथ कई सारी घटनाओं के होने का जो परिणाम है वो Learning है।
अब ये Learning कई प्रकार की हो सकती है। हम जो यहाँ बात कर रहे थे उसमें जो Learning को हमने समझा कि Learning क्या है और अब इस Learning के टाइप्स ये कई प्रकार की हो सकती है। पहले हमने इनका एक ब्रॉड क्लासिफिकेशन किया हुआ है, रेस्ट्रिक्टेड Learning और फ्लेक्सिबल Learning। रेस्ट्रिक्टेड Learning मतलब जो एक बार सीख लिया गया है वो ता उम्र ता ज़िंदगी वो उस हिसाब से काम आएगा, उसमें कोई चेंज नहीं हो सकता, तो कहलाएगी रेस्ट्रिक्टेड Learning, जिसमें कि आती है इम्प्रिंटिंग, जिसको हम अलग से डिस्क्रिप्टिव पढ़ेंगे इम्प्रिंटिंग को। एंड फ्लेक्सिबल Learning जो कि हमने सीखा है उसमें हम माइनर परिवर्तन इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग या रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम करते रहते हैं, तो वो फ्लेक्सिबल Learning कहलाती है। और इसमें trial and error, classical, habituation, latent, reasoning, ये सारी चीज़ें जो है वो डिस्क्रिमिनेशन, ये सब जो है वो फ्लेक्सिबल Learning में आता है। रेस्ट्रिक्टेड Learning is imprinting, जिसको कि हम वैसे तो हम इन सभी टाइप्स को पढ़ेंगे पर इम्प्रिंटिंग हम अलग से डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो है हैबिचुएशन। हैबिट क्या होती है? आदत। आदत में आ जाना is habituation. मतलब किसी भी स्टिमुलस के प्रति किसी भी प्रकार के आपको उद्दीपन मिले उसके प्रति रेस्पॉन्स का कम हो जाना या ख़त्म हो जाना is habituation. इसको हम हैबिचुएशन कहते हैं। Habituation is the loss of responsiveness to stimulus that convey little और नो इन्फॉर्मेशन। ऐसे स्टिमुलस के प्रति जिसमें कि बहुत कम या तो इन्फॉर्मेशन हो या हो ही नहीं। इन्फॉर्मेशन से मतलब है कि उस स्टिमुलस से बहुत अधिक फ़र्क या तो नहीं पड़ रहा हो और या फिर बहुत ही माइनर सा फ़र्क पड़ रहा हो, तो हम उसके प्रति हैबिचुएट हो जाते हैं। इसको हम कहते हैं हैबिचुएशन। ये नॉक्शियस स्टिमुलस अप्लाई करें अगर हम, तो एक एनिमल जो है वो सेंसिटाइज्ड हो जाता है उस स्टिमुलस के प्रति थोड़े समय में और वो रिस्पॉन्स नहीं दिखाता, तो ये कहलाता है हैबिचुएशन। अब हम इसको ये या हम दूसरे शब्दों में कहें तो हम ये कह सकते हैं कि habituation is a decrease in response to a stimulus after repeated presentation. बार बार अगर एक ही स्टिमुलस का प्रेजेंटेशन हो रहा हो तो उसके प्रति अगर रेस्पॉन्स में डिक्रीज आ जाए, कमी आ जाए, तो हम उसको हैबिचुएशन कहेंगे। Habituation process is a form of adaptive behaviour. एक प्रकार का ये अडेप्टिव बिहेवियर है, लेकिन ये this is classified as non associative learning. Adaptive behaviour इसलिए क्योंकि क्योंकि उस रेस्पॉन्स से हमें फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो हम हमारी एनर्जी को सेव कर रहे हैं, उसके प्रति हमने ये अडेप्टेशन से डेवलप कर लिया है, हम उसके प्रति रिस्पॉन्स नहीं दिखा रहे। तो ये बार बार जो है आ, इसके लिए इस habituation is decrease of response to a repeated stimulus that is not due to, important क्या है, ये किस वजह से नहीं है, सेंसरी एडेप्टेशन की वजह से नहीं है और मोटर फैटिग की वजह से नहीं है। मतलब न तो ऐसा है कि कोई फैटिग है इस वजह से वो रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है और न कोई उसमें सेंसरी एडेप्टेशन हुआ है, बल्कि ये बिल्कुल अलग उसने सीखा है इसलिए वो इस प्रकार का रिस्पॉन्स दिखा रहा है। अभी मैं इस चीज़ को आपको क्लियर करती हूँ मैं क्या कहना चाह रही हूँ। Sensory adaptation occurs when an animal can no longer detect the stimulus as efficiently as when first presented. मतलब उसके सेंसरी ऑर्गन्स में कुछ इस प्रकार की चेंज आया है जिससे सबसे पहले जब उस आ, आ, जो वो स्टिमुलस उसको मिला था, जिस लेवल का उसने उस समय उसको आइडेंटिफाई किया था, वो अब उतना उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा है, वो इतना एबल नहीं है कि उस स्टिमुलस को डिटेक्ट कर पाए और इसलिए वो उतना एफिशिएंटली उसके प्रति इफेक्ट नहीं दिखा पा रहा, तो हम उसको सेंसरी एडेप्टेशन कहते हैं। That means stimulus की तीव्रता चाहे वही हो, लेकिन उसके सेंसरी ऑर्गन्स उस तरह से अब काम नहीं कर रहे, तो इसलिए वो उसके प्रति रिस्पॉन्स नहीं दिखा रहा, तो अब उसको तो हम क्या कहेंगे, सेंसरी एडेप्टेशन। हैबिचुएशन जो है वो नॉन एसोसिएटिव प्रोसेस है। It is a learned adaptation to the repeated presentation of stimulus, not a reduction in sensory और मोटर एबिलिटी। इसी प्रकार से फैटिग के कारण भी अगर कोई रिस्पॉन्ड नहीं दिखा रहा हो तो वो अलग चीज़ है, बिल्कुल थकान के कारण नहीं दिखा पा रहा तो इस वजह से वो खड़ा नहीं हो रहा है या रिस्पॉन्स नहीं दिखा रहा, तो वो बिल्कुल अलग चीज़ है। तो वो सेंसरी और मोटर एबिलिटी यहाँ नहीं है, बल्कि यहाँ ये है कि न तो वो थका हुआ है, न उसके सेंसेस कमज़ोर हैं, लेकिन वो उस स्टिमुलस के प्रति हैबिचुअल हो गया है, उसको उस स्टिमुलस की आदत हो गई है, इसलिए वो उसके प्रति जो है रिस्पॉन्स नहीं दिखा रहा, तो वो हैबिचुएशन है। अब आप मैं आपको एक छोटे से कॉमन से एग्जाम्पल से समझाती हूँ। गाँव में स्कैरी क्रो लगाया जाता है, गाँव में एक पुतला सा बना दिया जाता है खेतों में, जिस पर जिसको देख कर कि चिड़िया भाग जाए, इस वजह से वो पुतला लगाया जाता है। कुछ समय बाद ये देखने को मिलता है कि उस पुतले पे ऊपर एक मटका सा लगा दिया जाता है, मतलब जैसे फेस बनाया जाता है उस हिसाब से मटका लगा दिया जाता है, दोनों हाथ बनाए जाते हैं, पाँव बनाए जाते हैं, तो इस तरह से उस पूरी एक जो है उसका पुतला बनाया जाता है। कुछ समय बाद ये देखने को मिलता है कि उसके उस मटके पर, मतलब जो हेड है जिसको हमने माना हुआ है, उसके ऊपर भी चिड़िया बैठी हुई है और उसके जो हैंड्स टाइप हमने बनाए हैं उनके ऊपर भी चिड़िया बैठी हुई है। What is it? It is habituation. न तो ऐसा है कि चिड़िया को अब वो सेंसरी एडेप्टेशन नहीं है कि वो उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पा रही, न चिड़िया थकी हुई है। वो क्यों बैठ गई है कि शायद कभी वो गलती से बैठ गई होगी और फिर उसको लगा होगा कि ये तो हार्मलेस है, इससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा, ये मुझे उड़ा नहीं पा रहा, भगा नहीं पा रहा, या ये मेरे को कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा, ये ना मेरे को मार रहा है ना कुछ कर रहा है। दो चार बार के बाद उसकी आदत हो गई और अब वो आसानी से उसके ऊपर बैठ जाती है। This is called habituation. ऐसा नहीं है कि स्टिमुलस कमज़ोर हुआ है या उसके सेंसरी ऑर्गन्स कमज़ोर हुए हैं या वो थकी हुई है, दोनों चीज़ें नहीं है, बल्कि वो उसकी हैबिचुएट हो चुकी है। आप इन पे जाते हैं, क्या बोलते हैं, अपने हाईवेज़ पे, और रास्ते में टोल पे आप देखते हैं छोटी छोटी चिड़ियाएँ, दिल्ली रोड पे निकलिए आप, छोटी छोटी चिड़ियाएँ टोल पे आप कुछ भी डालते हैं उसको खाती पीती रहती हैं बहुत आसानी से। जबकि जनरली तो चिड़ियाओं को डरना चाहिए गाड़ी की आवाज़ से, हॉर्न से और इंसानों के आने से, लेकिन वो नहीं डरती है। क्यों? क्योंकि वो हैबिचुएट हो गई हैं, वो उस चीज़ को समझ गई हैं कि इनसे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इनसे मेरे को कोई नुकसान नहीं है, इसलिए वो आसानी से वहाँ पे रह जाती है। That is habituation. जो Learning हैबिचुएशन है वो ये है। ये जो करेक्टर है, ये Learning का जो करेक्टरिस्टिक फीचर है, इसको सॉरी इस हैबिचुएशन Learning का, इसको सबसे पहले डिस्क्राइब किया था थॉम्सन और स्पेंस आर ने। Repeated presentation of a stimulus will cause a decrease in reaction to the stimulus. इस तरह से इन्होंने ये अपनी बात कही थी। ये हैबिचुएशन लर्न बिहेवियर है जो कि अलाउ करता है एनिमल को डिसरिगार्डेड मीनिंगलेस स्टिमुलस के लिए, मतलब उसको डिस्कार्ड कर दे अपनी लाइफ से, उसमें वो अपनी एनर्जी ना लगाए उसके प्रति। इग्नोर रिपीटेड इन इररिलेवेंट जो स्टिमुलस मिल रहे हैं उनको इग्नोर करने की कैपेसिटी उसमें डेवलप होती है। हम लोगों में हम देखें तो जैसे घड़ी लगी हुई होती है घरों में, एक नए व्यक्ति के लिए रात को घड़ी का घंटा बजना इज़ प्रॉब्लमेटिक, उसकी बार बार नींद खुलती है या उसको ख़राब लगता है कि बार बार एक हर एक घंटे में मुझे डिस्टर्बेंस, उससे बैकग्राउंड नॉइज से मुझे डिस्टर्बेंस हो रहा है। लेकिन जो उस घर में रहते हैं ऑलरेडी वो आसानी से हैबिचुएट हो जाते हैं, उनको उस घड़ी के घंटे से किसी प्रकार का कोई असर नहीं पड़ता। तो that is जो है हैबिचुएशन, और इससे एनर्जी और अनइम्पॉर्टेंट स्टिमुलस के प्रति जो एनर्जी वेस्ट करता है एनिमल, उससे इसका बचाव होता है। आ, रेलवे लाइन के पास रहने वालों को या स्टेशन के पास रहने वालों को ट्रेन की आवाज़ की आदत हो जाती है, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एयरपोर्ट के आसपास रहने वालों को बार बार जो एयर में एयरक्राफ्ट जैसे ऊपर जाता है तो साउंड होता है, उससे उनको कोई फ़र्क फ़र्क नहीं पड़ता। तो हम बैकग्राउंड नॉइज़ को हैबिचुएट हो जाते हैं, उनको इग्नोर करना आसानी से सीख जाते हैं। एक और एग्जाम्पल यहाँ पे हैबिचुएशन का मैं आपको देना चाहूँगी। प्रेरी डॉग होता है काइनोमस लूडोविसिनस, ये अलार्म कॉल्स देता है जबकि कोई मैमल्स या बड़े बर्ड्स या स्नेक इसको अप्रोच करें तो इनमें अलार्म कॉल्स देने की एक बिहेवियर पाया जाता है। इंडिविजुअल डॉग्स जो है पर्टिकुलरली ससेप्टेबल होते हैं becoming food for a coyote, hawk और रेटल स्नेक, ये इन लोगों का अच्छा खाना मतलब खाना मानते हैं, रेटल स्नेक वगैरह इनको आसानी से खा लेते हैं। पर जब ये कलेक्टिव हो जाते हैं, एक एक डॉग नहीं है बल्कि कलेक्टिवली, तो ये वेल डिफेंडेड हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उस समय इनमें अलार्म कॉल्स जो है कोई ना कोई इनको अलार्म कॉल दे देता है पूरे ग्रुप में से, और उससे ये अपने आप को एस्केप कर लेते हैं, बरोज में जाके छुप जाते हैं। लेकिन आ, ऐसी जगह अगर ये डॉग्स रह रहे हैं जहाँ पर कि ह्यूमन बींग्स ज़्यादा हैं, तो ये अलार्म कॉल्स हर बार हर पर्सन की वॉक के साथ देने का जो सिस्टम है उससे वेस्टेज ऑफ टाइम भी हो रहा है एंड वेस्टेज ऑफ एनर्जी भी हो रही है ग्रुप की, क्योंकि वो भाग भाग के उसको अपनी बरों में जाना पड़ेगा अलार्म कॉल के साथ। तो ये देखा गया है कि इन ह्यूमन के प्रति ये हैबिचुएट हो जाते हैं और कुछ समय बाद ये इनके साथ या हर एक व्यक्ति के घूमने के साथ या हर एक व्यक्ति की पाँव की आवाज़ के साथ ये अलार्मिंग कॉल बंद कर देते हैं। तो ये एक तरह का एडेप्टेशन इनमें आ गया, एक तरह का हैबिचुएशन इनमें आ गया। तो इस कंटेक्स्ट में हम इसको कह सकते हैं कि ये एडेप्टेशन आ गया और ये इनमें एक तरह से एनर्जी सेविंग और टाइम सेविंग एक्टिविटी की तरह यहाँ पे इनमें परसिस्ट कर रहा है। तो ये भी एक एग्जाम्पल है। इसी प्रकार ये एक और एग्जाम्पल है जो मैंने आपको अभी बताया था स्केयरक्रो वाला, ये भी हैबिचुएशन का एग्जाम्पल है। सिमिलरली यहाँ एक और एग्जाम्पल है सी एनिमोन का, इसके जो अपेंडिसेस जो बाहर निकले हुए रहते हैं, अगर आप इसको आ, किसी भी पिन से टच कीजिए तो ये उसके प्रति रिस्पॉन्स दिखाएगा और ये अपने सारे अपेंडिसेस को अंदर ले लेगा। लेकिन अगर ये एक्टिविटी बार बार होती रहे, थोड़ी थोड़ी देर में अगर आप इसको पिन लगाते रहें, चुभाते रहें, तो इसको समझ आ जाएगा कि ये मेरे लिए नुकसानदायक नहीं है। तो उसके बाद फिर ये अपने अपेंडेजेस को अंदर लेना बंद कर देगा, एक तरह से उसके प्रति रेस्पॉन्स शो करना बंद कर देगा। इसी प्रकार से एक और एग्जाम्पल है, ये आप देखिए, ये क्लासिकल एग्जाम्पल है हैबिचुएशन का। स्नेल जो होता है हेलिक्स एल्बोलेब्रिस, उसका जो है ये मूव करता है एक वुडन सरफेस पे, और अगर आप इसको टैप कर दें, थोड़ा सा इस वुडन सरफेस पे कुछ लगा दें, तो ये अपने आ, जो भी आ, ये शेल के अंदर चला जाता है, विड्रॉ कर लेता है अपने आप को और शेल के अंदर चला जाता है। फिर थोड़ी देर बाद एक पॉज दे के ये वापस बाहर आता है और अगेन अगर आप इसको टैप कर दें तो ये फिर से अंदर चला जाता है। बट कंटिन्यूड रिपीटेशन अगर सेम टैपिंग का होता रहे रेगुलर इंटरवल्स पे, तो फिर ये देखा गया है कि ये विड्रॉवल रेस्पॉन्स शो नहीं करता, क्योंकि इसको थोड़े दिनों देर में ये आइडिया हो जाता है कि ये उसके लिए किसी तरह से कोई नुकसानदायक नहीं है, तो उसके प्रति उसको हैबिचुएशन स्नेल को हो जाती है। तो इस प्रकार हैबिचुएशन के <clears throat> काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हैं। क्लार्क ने ये भी कहा था कि अगर स्टिमुलस लगभग साथ साथ दिया जाए तो हैबिचुएशन जल्दी होता है। जैसे लाइट का ब्राइट फ्लैश दिया जाए तो आधा मिनट के इंटरवल पर तो 40 ट्रायल्स में हैबिचुएशन हो जाता है, जबकि 5 मिनट के अंतराल पे दिया जाए तो 80 ट्रायल्स में जाके और हैबिचुएशन होता है। ये क्लार्क ने कुछ वर्म्स को लेके ग्लास ट्यूब में उनको रखा था और कुछ अपने एक्सपेरिमेंट्स किए थे। तो उन्होंने वर्म्स के हेड को जब टैपिंग के द्वारा छुआ तो उस वर्म जो है तुरंत ट्यूब में चला जाता है, लेकिन थोड़ी देर बाद फिर वापस आ जाता है। इसी प्रकार से क्लार्क्स ने नेरीस पे भी किया था एक्सपेरिमेंट और उन सब के अकॉर्डिंग उन्होंने ये दिया था कि अगर रिपीटेशन बार बार हो रहा हो कम समय के अंतराल में तो हैबिचुएशन जल्दी होता है। तो इस प्रकार हैबिचुएशन जो पहली Learning है उसके सारे एग्जाम्पल्स के साथ हमने आज इसको पढ़ा। नेक्स्ट जो Learning का नेक्स्ट टाइप है उसको हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.